वनडे World Cup 2023 धीरे धीरे करीब आ रहा है, लेकिन भारतीय टीम संतुलित रूप से नजर नहीं आ रही है। इससे पहले 2019 के विश्व कप में भारत को सेमीफाइनल में न्यूजीलैंड के खिलाफ शिकस्त झेलनी पड़ी थी। इस बार Team india आईसीसी ट्रॉफी का सूखा जरूर खत्म करना चाहेगी। इस बार के विश्व कप के लिए Shikhar Dhawan भारतीय टीम के अहम खिलाड़ी हो सकते थे, लेकिन धवन को मौका नहीं दिया गया। Shikhar Dhawan भारत के लिए आईसीसी वनडे ट्रॉफी में सबसे ज्यादा रन बनाने वाले तीसरे खिलाड़ी हैं। लिस्ट में पूर्व कप्तान विराट कोहली अव्वल नंबर पर और मौजूदा कप्तान रोहित शर्मा दूसरे नंबर पर मौजूद हैं। ऐसे में वर्ल्ड कप के लिहाज से Shikhar Dhawan Team india के लिए अहम खिलाड़ी हो सकते थे। धवन ने आईसीसी वनडे ट्रॉफी में भारत के लिए अब तक बारह रन बनाए हैं। हालांकि इस बार वनडे वर्ल्ड कप में सैंतीस साल के Shikhar Dhawan को मौका मिलना बेहद मुश्किल नजर आ रहा है। धवन बीते कुछ वक्त से भारत की वनडे टीम से बाहर चल रहे हैं। उन्होंने इंडिया के लिए अपना आखिरी वनडे दिसंबर 2022 में बांग्लादेश के खिलाफ खेला था। इसके बाद Team india कई वनडे सीरीज खेल चुकी है, लेकिन धवन किसी भी सीरीज का हिस्सा नहीं रहे। धवन वनडे फॉर्मेट के अनुभवी खिलाड़ी हैं। उन्हें अब तक अपने करियर में एक सौ सड़सठ मैच खेले हैं, जिसमें उन्होंने चवालीस दशमलव एक चार की औसत से छह हजार सात सौ तिरानवे रन बनाए हैं। इस दौरान उनके बल्ले से सत्रह शतक और उनतालीस अर्धशतक भी निकले हैं। वहीं आईसीसी वनडे ट्रॉफी में सबसे ज्यादा रन बनाने वाले भारतीय खिलाड़ियों की बात करें तो विराट कोहली पंद्रह सौ उनसठ रन के साथ नंबर एक पर बने हुए हैं, तो वहीं रोहित शर्मा चौदह सौ उनसठ रनों के साथ दूसरे नंबर पर हैं। और आपको बता दें कि वनडे विश्व कप 2023 की शुरुआत पांच अक्टूबर को होनी है। पहला मैच पहली बार की फाइनलिस्ट इंग्लैंड और न्यूजीलैंड के बीच खेला जाएगा। वहीं Team india अपना पहला मैच आठ अक्टूबर को ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेलेगी। लेकिन Shikhar Dhawan की कमी Team india जाहिर तौर पर महसूस करेगी, क्योंकि लेफ्ट राइट कॉम्बिनेशन के साथ साथ एक अनुभवी बल्लेबाज का Team india की प्लेइंग इलेवन में होना बहुत जरूरी था। तो आपका Shikhar Dhawan को लेकर क्या कहना है? क्या आपको लगता है कि Shikhar Dhawan को Team india में होना चाहिए था? कमेंट करके जरूर बताएं।